हेलो गुड आफ्टरनून कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छी हूँ। सो, मैं नहा धो के पूजा करके फ्री हो चुकी हूँ और किचन में आई हूँ खाना बनाने। मैंने कुछ मतलब बहुत देर पहले ही मैंने नहा लिया था और पूजा भी मेरा हो गया। मैं किचन में आई थी मैं कुछ मैंने खाना बना लिया है और कुछ बचा है। तो चलिए पहले मैं दिखा देती हूँ क्या क्या खाना बन चुका है और क्या क्या खाना बनाना भी बाकी है। तो चलिए दोस्तों आपको दिखाती हूँ पहले फिर आपसे मिलती हूँ।
ये दोस्तों मैं किचन में आ गई हूँ और देख सकते हैं गर्मा गर्म चावल रेडी है और उसके बाद ये देखिए दाल भी मैंने बना के रख लिया है। और फिर ये देखिए सीम मैंने आज मतलब तोड़ा है, घर का है। आप लोगों को बताया ही है कि घर में मैंने लगाया है सीम। तो ये सीम है, अभी जस्ट तोड़ के लाई हूँ और ये आलू और सीम के भी सब्ज़ी बनेगी। तो उसके बाद ये देखिए बंधा गोभी और अभी इसके पकोड़े भी बनेंगे लंच में आज, यही बनने वाले हैं।
हेलो गुड इवनिंग दोस्तों। सॉरी दोस्तों, मैं मतलब खाना बनाने के बाद खाना वाना खा के घर का काम मतलब बर्तन वगैरह सब करने लगी और उसके बाद फिर बाबू बहुत रोने लगा तो फिर बाबू को फिर मैं सुलाने लगी और फिर एक दो के एलबी में चली गई तो इसीलिए मैं ब्लॉग कंटिन्यू नहीं कर पाई, सॉरी। और ना अभी मैं रोज़ सोचती हूँ कि आज ना आज ये काम कर लिया तो कल ना कल अच्छा कोई काम नहीं है, बट कोई ना कोई काम तो रोज ही रखा रहता है। आज देखिए कितना सारा कपड़ा रखा हुआ है, न्यू न्यू सब जो निकाली थी। उसके बाद ये विंटर के भी बहुत सारे कपड़े हैं अभी, क्योंकि अभी मतलब थोड़ा थोड़ा ठंड हो रहा है झारखंड में, तो अभी तो मुझे बहुत ठंड लगती है, इसलिए मैंने स्वेटर पहन लिया है। तो इसलिए ना मैं सोच रही हूँ कि रोज़ वो सब कपड़ा भी बहुत रखना ज़रूरी है। घर इतना बुरा लग रहा है, बाबू के ज़्यादा कपड़े हो गए हैं ज़्यादातर, तो मैं सोच रही हूँ एक एक करके ना सारे कपड़े अब रखती जाऊँ, तो थोड़े बहुत रखूँगी बाहर में, देखती हूँ क्या करना है। अभी बहुत सारे कपड़े दिखाती हूँ आपको, कितने सारे कपड़े मैंने समेट के भी रखे हैं। तो चलिए पहले वो दिखाती हूँ, फिर आपसे बात करती हूँ, क्योंकि काम भी है, काम भी साथ में करना है। तो चलिए, ये देखिए दोस्तों, मैंने ना बहुत सारे आज कपड़े ना मतलब सबको अलग कर लिए हैं जो रखने वाले हैं। ये सब विंटर के हैं, ये सब ना मतलब यूज नहीं करती अब, तो इसको मैंने सोच रही थी इसको अब ना साइड ही रख दूंगी। और ये उस दिन के हैं, ये सरस्वती पूजा के दिन दो दिन गए थे ना घूमने, तो वही मेरे मेरा है और ये बाबू का है। और ये देखिए बहुत सारे कपड़े भी तो बहुत कम है, देख सकते हैं, इतने से ही भी मैंने अभी समेट के रखा है अलग अलग करके। और भी बहुत सारे कपड़े भी रखने के लिए है। देखिए क्या क्या करते रहती हूँ दिन भर घर में, बस यही। हाँ, तो दोस्तों देखा आपने कितना सारा कपड़ा मैं सबसे समेट के रखी हूँ। सुबह से जगती हूँ तो घर का इतना सारा काम होता है, और जब भी बाबू सोता है तभी मैं काम करना चालू करती हूँ, क्योंकि बाबू जब जगा रहता है मुझे कोई भी काम करने नहीं देता। सो अभी बाबू शाम है तो उस टाइम दोपहर में खाना बना के सुलाए उसको तो थोड़ी देर सोया तो फिर जगह, उसके बाद फिर अभी जस्ट सुला के आई हूँ, तब जाके मैं ये काम कर रही हूँ। और अब जा रही हूँ, बाबू जो सोया है तो जाती हूँ थोड़ा सा चाय पी लूँगी और उसके बाद फिर रात के खाने का भी ये तैयारी करना है तो फिर बाबू जगह जगह मुझे कुछ करने नहीं देगा। जा रही हूँ, आज तो गुरु पूर्णिमा है, सॉरी गुरु पूर्णिमा की आप लोगों को हार्दिक शुभकामनाएँ, सॉरी बोलना भूल गई थी। और मैं तो यही बोलूँगी, हमारे सबसे पहले गुरु हमारे माता पिता ही हैं। तो हम लोग ना ये गुरु पूर्णिमा तो आज है ही कि हाँ गुरु का आज दिन है, तो हमारे माता पिता हमारे लिए सब दिन पूजनीय रहेंगे और वो हमारे सबसे पहले गुरु हैं। तो मैं तो वही यही बोलूँगी, अपने माता पिता को कभी कोई दुख ना दे, क्योंकि ये हमारे प्रथम गुरु हैं और इनके चरणों में सदा प्रणाम। तो तो दोस्तों अभी थोड़ा सा मैं अब चाय पीऊँगी और उसके बाद जाती हूँ रात डिनर की तैयारी करने। और क्या क्या बनाऊँगी चलिए आप लोगों को दिखा देती हूँ, और वीडियो लॉन्ग नहीं बनाऊँगी तो प्लीज़ फुल वॉच किया कीजिए। तो चलिए दोस्तों, चलिए किचन में जो जो बनाना है फटाफट बना लेती हूँ, फिर आपसे मिलती हूँ।
तो देखिए दोस्तों, चाय मेरी बन चुकी है, रेडी हो चुकी है, चाय पी लूँगी और कुछ कुछ और काम है करूँगी, फिर आपसे मिलती हूँ चाय पी के। और आइए आप लोग भी चाय पी लीजिए। ये देखिए दोस्तों, सेवई रेडी है गर्मा गर्म, आइए आप लोग भी खा लीजिए। और गुरु पूर्णिमा है तो आज सबके, हमारे यहाँ सबके घर में आपको कुछ ना कुछ मीठा मतलब रात के डिनर में आपको मिलेगा ही मिलेगा गुरु पूर्णिमा के दिन। और देखिए और क्या क्या बना है ये दिखाती हूँ।
देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने आटा लगा के रख दिया है पूड़ी के लिए और मैंने आटा में मिलाया है नमक, अजवाइन और मंगरेला और थोड़ा सा मैंने रिफाइन मिलाया है ताकि पूड़ी जो है ना अच्छी तरह से मतलब अच्छी बने। तो मैं ये आटे को आप मतलब तीस मिनट के लिए लगभग छोड़ दूँगी फूलने के लिए, तब तब जाके बनाऊँगी इसकी पूड़ी गर्मा गर्म। तो दोस्तों मेरे सारे काम अभी हो गए हैं शाम के। मैंने मतलब दूध भी गर्म कर लिया और चाय भी मैंने पी ली और आ, मतलब कुछ कुछ डिनर की भी तैयारी लगभग हो चुकी है क्योंकि बाबू सोया है तो मैंने फटाफट सारे काम कर लिए। मैंने सेवई बना के रख लिए, आटा लगा के रख लिए और सब्जी जो है ना, तो सब्जी मैंने लंच में जो बनाया था आलू और सीम की सब्जी, तो मतलब दोपहर में लंच बनाते बनाते न ढाई बज गया था। तो सबसे लास्ट में मैंने सब्जी ही बनाई थी, लगभग ढाई बजे थे उस टाइम जिस टाइम सब्जी बन के मैंने उतार उतारी थी। तो उस टाइम उतने लेट सब्जी बनाई तो वही सब्जी थोड़ा सा रखा हुआ है और मैं दो हूँ खाने के लिए, दो लोगों के लिए पर्याप्त है मतलब सब्जी। तो मैं अब सब्जी नहीं बनाऊँ क्योंकि सुबह से मैं काम करते करते बहुत ज़्यादा थक जाती हूँ और रात में मुझे बिल्कुल काम करने का मन नहीं करता। पता नहीं हम लोगों के यार इतने काम क्यों हो जाते हैं, रोज़ वही काम, रोज़ उतना ही काम। सोचती हूँ आज ये काम नहीं, आज वो काम नहीं, फिर भी कुछ ना कुछ काम रोज़ आ ही जाते हैं करने के लिए। और फिर भी आ, क्या करूँ? मैं सोचती हूँ कि आज कुछ काम नहीं ये काम नहीं करूँगी कल करूँगी। फिर सोचती हूँ हाँ कर ही लेती हूँ कल तो मुझे ही करना है कोई दूसरा तो नहीं आके करेगा। हम हाउस वाइफ की कहानी लगभग एक जैसी सबके घर का वही हाल होगा। और जिसके घर में छोटे बच्चे उसका तो हाल बहुत बुरा होगा। और छोटे बच्चे हैं और करने वाले सिर्फ़ वही है। आप लोगों को तो पता ही है, मैं तो आप लोगों को सारी बात बताती हूँ कि मेरे घर में बस मैं हूँ और मेरी सासू माँ है, मेरे पति है। सासू माँ मेरी मतलब बहुत कम ही रहती है, वो गाँव में ही रहती है। तो बोलती भी हूँ उनको रहने के लिए तो उनका मन है, जब उनका मन होता है तो आती है, जब उनका मन होता है चली जाती हैं। तो किसी को भी अपने मन के हिसाब से तो नहीं रखा जाता है ना, इसलिए मैनेज कर रही हूँ, देखती हूँ आगे। अपना परिवार तो खुद से ही नहीं चलाना पड़ता है, किसी के भरोसे परिवार नहीं चलता। तो तो ठीक है दोस्तों, मैं तो यही बोलूँगी कि हमारे गुरु पूर्णिमा में मैं यही बोलना चाहूँगी लास्ट में कि हमारे प्रथम गुरु हमारे माता पिता हैं, उनको सदा आप लोग पूजनीय पूजनीय रखें, उनको कभी कोई प्रकार का कष्ट ना दे और उन्हें कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा खुशी दे सके अपनी तरफ़ से। और हमारे दूसरे गुरु हैं, हमारे शिक्षक जो हमें मतलब शिक्षित कर किए हैं और शिक्षित कर रहे हैं तो उनको भी प्रणाम, क्योंकि वही दूसरे गुरु होते हैं जो हमें ना मतलब हर अक्षर का ज्ञान देते हैं। तो तो इन दोनों गुरु को मैं हमेशा प्रणाम करती रहूँगी और करती हूँ। और तो आप लोगों के घर क्या क्या बनता है गुरु पूर्णिमा के दिन, ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हमारे घर क्या बनता है मैंने ये भी बता दिया तो वीडियो थोड़ा सा लॉन्ग हो गया। तो आई होप आज का ब्लॉग आपको अच्छा लगा होगा। तो तब तक के लिए bye bye, good night, sweet dreams, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और फिर से हैप्पी गुरु पूर्णिमा।